हाईकोर्ट ने बुधवार को राजधानी में अवैध निर्माण के लिए दिल्ली नगर निगम के अधिकारियों के खिलाफ लोकपाल की ओर से केंद्रीय जांच ब्यूरो को दिए जांच के आदेश पर रोक लगा दी। अदालत ने कहा कि पूरे विभाग के खिलाफ जांच का आदेश नहीं दिया जा सकता है। न्यायमूर्ति प्रतिभा एम सिंह ने लोकपाल के आदेशों के खिलाफ एमसीडी की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया। साथ ही अदालत ने स्पष्ट या अनधिकृत निर्माण के खिलाफ शिकायत प्राप्त होती है तो प्राधिकरण कार्रवाई पर कोई रोक नहीं लगाएगा। CBI ने अब तक मामले में पहली सूचना रिपोर्ट दर्ज नहीं की है। याचिका पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति सिंह ने कहा कि हालांकि वह शुरुआत में आदेश पर रोक लगाने के लिए अनिच्छुक थी, क्योंकि उनका मानना था कि लोकपाल ने कुछ साक्ष्य पाए हैं, लेकिन केंद्रीय सतर्कता आयोग की रिपोर्ट की जांच से पता चला है कि इस स्तर पर कोई जांच नहीं की गई है। अदालत ने कहा, संबंधित अधिकारियों या एमसीडी और अन्य एजेंसियों के खिलाफ कोई विशेष आरोप नहीं लगाया गया है। न्यायालय ने कहा कि क्षेत्राधिकार का मुद्दा और जिस तरीके से लोकपाल को आगे बढ़ना है वह बाद के स्तर पर उठेगा और इसलिए लोकपाल को मामले के जवाब दाखिल करना चाहिए। अदालत ने मामले की सुनवाई 25 अप्रैल तय की है, जहां शिकायतकर्ता ने अवैध और अनधिकृत निर्माण के बारे में आरटीआई के तहत डेटा प्राप्त करने के प्रति असंतोष व्यक्त किया था। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.